हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? बढ़िया एकदम। तो welcome back in Trigno Classes, जो कि हमारा और आपका बहुत ही अच्छा सा एक चैनल, जहां पर आज मैं आपको एक तबाही मचा देने वाली ट्रिक लेके आया हूं। जी हां, मैं आज आपको देने वाला हूं एक तबाही मचा देने वाली ट्रिक जो Assertion Reason की लहर निकाल कर देगी। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना है, Assertion Reason को आपके सामने बौना बना देगी। आज तक आपका एक्सप्रेशन ऐसा होता था, आज के बाद आपका एक्सप्रेशन ऐसा होगा। ठीक है, बस कुछ बातें याद रखनी है। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले बात करते हैं कि हमारे पास ऑप्शंस क्या रहते हैं। हमारे पास ये चार ऑप्शन रहते हैं, जिसमें पहला ऑप्शन क्या होता है, Assertion भी ट्रू है, Reason भी ट्रू है, और Reason Assertion का परफेक्ट एक्सप्लेनेशन है। दूसरा ऑप्शन Assertion ट्रू है, Reason ट्रू है, और Reason Assertion का परफेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। थर्ड ऑप्शन क्या होता है, assertion true, reason false. Fourth option reason true, assertion false. ये चार ऑप्शन रहते हैं। अब बात आती है कि आप लोग फंसते कहां पर हो। जी हाँ, अगर मेरी बात सच लगे तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आपको ना तो थर्ड ऑप्शन टफ लगता है ना फोर्थ ऑप्शन, क्योंकि कोई एक गलत होने पर थर्ड या फोर्थ आसानी से आ जाता है। आप फंसते कहां पर हैं, जब फर्स्ट या सेकंड ऑप्शन की बात आती है, मतलब जब Assertion भी ठीक होता है, Reason भी ठीक होता है, तब आपका चेहरा ऐसा हो जाता है। लेकिन आज के बाद कैसा होगा, ऐसा होगा, गारंटी। बस वीडियो अंत तक देखें और मेरी बातों को दिमाग में बैठा लें। अगर एक बार में बात समझ ना आए तो प्लीज वीडियो को दोबारा जरूर देखें, लेकिन देखें जरूर एंड तक, मजा बहुत आएगा। सबसे पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। नंबर वन, आप भूल जाएं कि Reason कोई चीज है। सबसे पहले Assertion को पढ़ें, उसका आंसर सेपरेट निकाल के अलग रख दें। अगर सपोज Assertion का आंसर करेक्ट आया, उसके बाद आप Reason को सॉल्व करें और Reason का आंसर सेपरेट निकालें। अब यहां से क्या होगा, अगर Assertion या Reason कोई भी एक चीज गलत है तो थर्ड या फोर्थ ऑप्शन होने होंगे, ठीक है। लेकिन अगर सपोज फर्स्ट सॉरी Assertion और Reason दोनों सही हैं, फिर इनमें से कोई एक ऑप्शन फर्स्ट या सेकंड, वहां पर आप फंसने वाले हैं तो चिंता ना करें, Nazim bhai हैं, आज मजा आने वाला है। जी हाँ, आपको क्या बात याद रखनी, बस तीन बातें। Same concept because create your own reason. मैं पहले इनकी बात करता हूँ। सेम कॉन्सेप्ट का मतलब क्या है? सेम कॉन्सेप्ट का मीनिंग है कि जो Reason में, जो Assertion में कॉन्सेप्ट लगाया गया, जो बात Assertion में कही गई, क्या उसी कॉन्सेप्ट को उन्होंने आगे बढ़ाया है?
तब तो सेम कॉन्सेप्ट। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैंने एक क्वेश्चन लिखा हुआ है बेटा, यहाँ पर क्या लिखा है मैंने, refractive index has no units, refractive index की कोई यूनिट नहीं है, ठीक। तो यहाँ पर Assertion में कॉन्सेप्ट क्या है कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यूनिट नहीं है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यूनिटलेस है। Reason में क्या कह रहे हैं, the refractive index is a ratio of similar quantities. Reason में कह रहे हैं कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दो सिमिलर क्वांटिटीज का रेशियो है। अब हमारा काम क्या है, यहाँ चेक करना कि सेम कॉन्सेप्ट है या नहीं है। एक बात समझें कि अगर यहाँ पर कोई भी यूनिट नहीं है तो क्यों नहीं है, क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उन दो क्वांटिटीज का रेशियो सिमिलर है। अगर सिमिलर है तो उनकी यूनिट कटने वाली है। मतलब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है सी अपॉन बी का रेशियो। सी क्या है, speed of light in air, B क्या है, speed of light in any medium. मतलब यहाँ मीटर पर सेकंड, यहाँ मीटर पर सेकंड, वो कैंसिल हुआ, मतलब यानी कि कोई भी यूनिट नहीं है। तो मतलब कहने का क्या हुआ कि जो कॉन्सेप्ट यहाँ पर है वही कॉन्सेप्ट यहाँ पर है। बोलो आई बात समझ। अभी और जोड़ते हैं कहानी को। उसके बाद बात करते हैं बिकॉज की। बिकॉज का मीनिंग क्या है, आपने Assertion पढ़ लिया, उस Assertion के जस्ट बाद बिकॉज लगा के Reason पढ़ें कि Assertion का मीनिंग Reason में छिपा है कि नहीं छिपा है, Assertion का कॉन्सेप्ट Reason में है या नहीं है। देखें, refractive index has no units, refractive index का कोई यूनिट नहीं है, बिकॉज क्योंकि refractive index is a ratio of two similar quantities, क्योंकि वो दो सिमिलर क्वांटिटीज का रेशियो है। बोलो बात समझ में आई। कह रहे हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का यूनिट इसलिए नहीं है क्योंकि वो दो सिमिलर क्वांटिटीज का रेशियो है। क्योंकि इससे बात समझ में आई, बिकॉज ने दोनों को जोड़ दिया, मतलब क्या हुआ, सेम कॉन्सेप्ट देखा वो ही बैठ रहा है, या बिकॉज लगाया वो भी फिट बैठा। मतलब कहने क्या है कि ये परफेक्ट एक्सप्लेन कर रहा है Assertion. मतलब क्या हुआ कि Reason Assertion को परफेक्ट एक्सप्लेन कर रहा है। बोलो बात समझ में आई, सेम कॉन्सेप्ट देख लो या बिकॉज देख लो, अभी और लगाएंगे बड़ा मजा आएगा, बस अंत तक देखते रहें। मतलब कहने का क्या हुआ, ये परफेक्ट एक्सप्लेन कर रहा है, तो इसका आंसर ए ऑप्शन। बोलो बात समझ में आई मेरी, ठीक। अब बात करते हैं क्रिएट योर ओन Reason. इसका थोड़ा सा लॉजिक है। इसका मतलब क्या है, सपोज आपका ए ठीक, सॉरी Assertion भी ठीक है, Reason भी ठीक है, हो सकता है आप इन दो वर्ड पर काम नहीं कर पाते हैं, सेम कॉन्सेप्ट नहीं मिल रहा आपको, बिकॉज भी नहीं मिल रहा आपको, तो आपका काम क्या है, उस क्वेश्चन के लिए अपना लॉजिक तैयार करना, अपना Reason तैयार करना कि Assertion के लिए Reason ये होना चाहिए, Assertion के लिए Reason ये होना चाहिए। अगर वो Reason तुम्हारे क्वेश्चन में जो दिया गया Reason है उससे मैच कर जाता है तब परफेक्ट एक्सप्लेनेशन होगा, अदरवाइज नहीं होगा। कैसे समझें, मैंने यहाँ क्या बोला, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हैज नो यूनिट्स, आपको पता है। अब इसका रीजन मान लो इसका आपको आंसर नहीं पता, तो इसके लिए रीजन सोचो कि उसकी कोई भी यूनिट क्यों नहीं है, क्योंकि वो जो आंसर उसका फॉर्मूला है उसमें सेम क्वांटिटीज आई हैं, और जब सेम क्वांटिटीज आई हैं तो उनका यूनिट कैंसिल हो जाएगी, इसलिए कोई यूनिट नहीं है। तो वही बात तो बेटा यहाँ लिखी है। बोलो मेरी बात समझ में आई? तीन शब्द, तीन वर्ड्स, तीन स्टेटमेंट आपकी जिंदगी बदल देंगे। बस इनको लगाना सीख लिए। मैं चार क्वेश्चन आज कराऊंगा आपको, हर एक क्वेश्चन में कॉन्सेप्ट तीनों मैच होंगे, मजा आएगा इंशाल्लाह। देखें सेकंड क्वेश्चन ने क्या कहा, if an image formed is upside down, मतलब कोई इमेज अपसाइड डाउन बनी, तो पहले तो अपसाइड डाउन की बात करते हैं कि कोई प्रिंसिपल एक्सिस है, उसके नीचे जो इमेज बनती है उसे अपसाइड डाउन कहा जाता है, इज कॉल्ड इन्वर्टेड इमेज। इनका मतलब कहने का क्या है कि जब कोई इमेज प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बनती है तो उसको इन्वर्टेड इमेज कहा जाता है। बिल्कुल सही बात है, मतलब Assertion इनका बिल्कुल परफेक्ट है। बोले यहां तक बात समझ में आई। अब रीजन की बात करते हैं। देखो अब इन्होंने Assertion में क्या बात कही है, इन्वर्टेड इमेज के बारे में। तो अगर रीजन में इन्वर्टेड इमेज या वर्चुअल इमेज के बारे में बात करते हैं तो सेम कॉन्सेप्ट होगा, अदरवाइज नहीं होगा। मेरी बात समझ पाए? क्योंकि इन्होंने Assertion में बात की इन्वर्टेड इमेज की, तो रीजन में इन्वर्टेड या वर्चुअल इमेज के बारे में ही कोई बात कहना चाहिए, तभी रीजन परफेक्ट होगा, अदरवाइज नहीं होगा। क्लियर है? अब रीजन पढ़ लेते हैं। क्या कह रहे हैं, if the image formed is bigger than object, कह रहे हैं अगर जो इमेज बनी हुई इमेज ऑब्जेक्ट से बड़ी है then it is called enlarge image, तो उसको इनलार्ज इमेज कहा जाता है। मतलब कि कब कोई इमेज ऑब्जेक्ट से बड़ी है तो उसको इनलार्ज इमेज कहते हैं। बिल्कुल सही बात है, रीजन भी सही है। लेकिन बात समझो, क्या Assertion में कही गई बात रीजन के साथ सेम कॉन्सेप्ट मैच कर रही है? Assertion बात कर रहे थे इन्वर्टेड इमेज पर, रीजन बात कर रहे हैं इनलार्ज इमेज पर, कॉन्सेप्ट बदल गया। कॉन्सेप्ट मैच कब करता? इन्वर्टेड था तो इन्वर्टेड या वर्चुअल रहने देते, ठीक। सेम कॉन्सेप्ट का फील समझ में आया, ठीक है। अब बिकॉज की कहानी लगाते हैं, बिकॉज कैसे जोड़ते हैं इसमें? इन्होंने कहा कोई भी इमेज अपसाइड डाउन बनी उसको इन्वर्टेड कहा जाता है, क्योंकि प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बनने वाली इमेज इन्वर्टेड इमेज होती है, यही तो रीजन होता जो कि यहाँ नहीं है, तो बिकॉज जोड़ना आया। बोलो आए बात समझ? दो एग्जाम्पल से बहुत ज्यादा क्लियर हो चुका होगा, बाकी जो बचा है अगले दो से कर देते हैं, क्यों परेशान होते हैं। बस इसका स्क्रीनशॉट ले लें, आगे बढ़ते हैं। देखो लास्ट वाले टू में क्या देखा हमने, पहले वाले का ऑप्शन ए रहा उसने परफेक्ट एक्सप्लेन किया, सेकंड वाले का बी रहा उसने परफेक्ट एक्सप्लेन नहीं किया, थे दोनों सही। अब हम अगले दो और देखते हैं और इनके बाद इंशाअल्लाह आप लोगों का Assertion Reason से डर बिल्कुल खत्म हो जाएगा। देखें Assertion ने क्या कहा, virtual image are always erect, virtual image हमेशा इरेक्ट होती है, सीधी होती है। बिल्कुल सही बात है, 100% सही है, यानी कि इस बार भी Assertion सही है। अब रीजन ने क्या कहा, virtual image are formed by diverging lenses only.
कह रहे हैं कि वर्चुअल इमेज केवल और केवल डाइवर्जिंग लेंस से बनती हैं, ये गलत बात है। ये कहते कि virtual image are formed by diverging lenses and mirrors, तब बात सही होती। इन्होंने कहा सिर्फ और सिर्फ केवल, हाईलाइटेड पॉइंट क्या है, ओनली, कि सिर्फ और सिर्फ लेंसेज ही इस लायक हैं कि वर्चुअल इमेज बना सकें, मतलब रीजन गलत हुआ। अब सिंपल सा क्वेश्चन, Assertion सही है रीजन गलत है, तो ऑप्शन नंबर सी। बोलो आई बात समझ, कितना आसान है। चौथा क्वेश्चन क्या है, सुने, light travels faster in glass than in air. इन्होंने कहा जो लाइट की स्पीड है वो एयर से ज्यादा ग्लास में है। अब ये तुम ही बता सकते हो किसमें ज्यादा होगी, एयर से ज्यादा ग्लास में। हमने क्या पढ़ा है, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा उसकी स्पीड कम, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा उसमें लाइट की स्पीड कम, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम उसमें लाइट की स्पीड ज्यादा। अब तुम्हें पता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास 1.5 है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ एयर 1.004 है। बोलो भैया, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ग्लास का ज्यादा है, मतलब ग्लास हुआ डेंसर मीडियम, तो ग्लास में स्पीड कम होगी, और इन्होंने कहा है ग्लास में स्पीड ज्यादा है, मतलब Assertion तो सरासर झूठ है, सरासर गलत है, Assertion गलत हुआ। अब अगर Assertion गलत हुआ तो रीजन चेक करो या ना करो, क्योंकि ऑप्शन नंबर ये होने वाला है। बोलो मेरी बात समझ पाए? ठीक, मतलब कहने का क्या हुआ, इसका आंसर डी। तो मैंने क्या बोला, देखो इनके आंसर तो निकालना बहुत आसान थी, बात थी लास्ट टू की। जी हाँ, तो सबसे पहली बात कि आप लोग इन बातों को हर Assertion Reason में लगा के देखें, इनसे क्वेश्चन सॉल्व करें, बहुत मजा आएगा। ठीक है, दूसरी बात कि पहली बात ही करना है बार बार, सही है, आए बात समझ। तो आज की वीडियो कहीं पर करते हैं फिनिश और मिलते हैं ऐसी ही धमाकेदार वीडियो के साथ।